नमस्कार। आज के Bears और Bulls में आ, हम बात करेंगे कच्चे तेल के बारे में, यानी कि Crude ऑयल। और Crude ऑयल का हिंदुस्तान पे, हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था पे, हिंदुस्तान के शेयर बाज़ार पे कैसा इम्पैक्ट पड़ता है। क्योंकि आ, कल रात को डाउ जोन्स थोड़ा सा नीचे गिर गया था और आज सुबह भी मार्केट थोड़ा सा नरम खुला, लेकिन बाद में मार्केट फिर से एक अच्छी तेज़ी के साथ बंद हुआ। पर कल Crude ऑयल ने कुछ तो भी ऐसा किया कि जिसके ऊपर एकदम से सबकी Crude ऑयल पे ध्यान गया। तो सबसे पहले तो ये वाला चार्ट फिर से एक बार देख लेंगे। अपनी जो सीरीज़ है ट्वेंटी ट्वेंटी के बारे में अपने चैनल पे, इसमें दस वीडियोस में हमने बताया है कि 2020 में क्या सीखने लायक था। उसमें उसका मेन जो दो दो हज़ार बीस में एक फाइनेंशियल मार्केट के दृष्टिकोण से बहुत उथल पुथल हुई, पर एक जो एक्सट्रीम, जैसा आपको बताएँगे कि उस पर्टिकुलर साल का अगर आपको एक चीज़ बताना है कि जो दर्शाता है कि वो साल कैसा था, तो वो ये वाला पिक्चर रहेगा कि कच्चे तेल का भाव ये माइनस चालीस डिग माइनस चालीस के नीचे चले गया था। किसी भी चीज़ का भाव माइनस में कैसे जा सकता है, लेकिन Crude ऑयल फ्यूचर्स माइनस में गए थे, तो वो जो पैनिक था वो दर्शाता था कि कितना वो अलग साल था 2020। और अभी तक ये घटना घटे एक साल भी नहीं हुआ है अभी, ये मई के फ्यूचर्स के हैं, आप भाव देख सकते हैं। तो कल इसी के चलते कल रात को अगर आपने जग रहे होंगे, आपने ध्यान दिया होगा, तो क्रूड ने कल फिर से डरा दिया, कच्चे तेल ने कल फिर से डरा दिया। ये धीरे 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 ऊपर जा रहा है पिछले कई दिनों से। कल कल रात को कच्चे तेल का भाव जो लगभग पचास डॉलर टच किया था, वो धड़ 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 गिरते गिरते सीधा सैंतालीस डॉलर यानी कि तीन डॉलर नीचे आ गया। और ये जो इतना समय हुआ, जो भी कुछ समय में वो हुआ रहेगा, तो इससे एकदम से सब जगह पे डर हो गया कि ये ऐसे कैसे फिर से हो रहा है, कहने क्या हम वापस वहीं पे जा रहे हैं। ऐसा अभी होता है शेयर बाज़ार में कि एकदम से वो वही पुराना वाला ही वो याद आता है कि अरे वापस क्या हो गया कर। तो पिछले बार तो खैर कारण अलग थे ग्लोबल लॉकडाउन के, लेकिन इस बार ये ऐसा क्यों हुआ, ये अगर हमें समझना है तो हमें कच्चे तेल के ग्लोबल डायनामिक्स में थोड़ा सा जाना पड़ेगा और वो आज हम देखने की कोशिश करेंगे। तो हम स्टार्ट करेंगे OPEC से। OPEC यहाँ पे आप देख सकते हो, organisation of petroleum exporting countries. OPEC क्या है?
जो भी देश विश्व में जिनके यहाँ कच्चा तेल बनता है वो कच्चा तेल निर्यात करते हैं। सी, उन देशों का जो इनकम रहेगा वो मेन इनकम यही रहेगा कि एक्सपोर्टिंग ऑयल। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिख लेंगे कि ये जो ओपेक कंट्रीज़ हैं दे एक्सपोर्ट ऑयल। अभी ऑफ कोर्स सीधी सी बात है कि अगर आपको ऑयल एक्सपोर्ट करना है तो आप तो चाहेंगे कि कीमत बढ़ती रहे, एक डॉलर से अच्छा है दो डॉलर, दो डॉलर से अच्छा है पाँच, पाँच से दस, दस से पचास, सौ डॉलर अच्छा है, एक सौ तीस डॉलर वो भी अच्छा है। तो कच्चे तेल का भाव समझने की बात है, जितना ऊपर ऊपर जाएगा उतना उतना ये जो ओपेक कंट्रीज़ हैं, ये जो ओपेक कंट्रीज़ हैं इनको सबको उसका बेनिफिट मिलने वाला है। सऊदी, यूएई, ये जो मेन बड़ी बड़ी कंट्रीज़ हैं, इराक, ग्लोबल जो क्रूड ऑयल के जो उनके झगड़े भी चलते रहते हैं एक दूसरे के साथ, वो यही है। इसमें रशिया नहीं है अभी हम, और इसमें शेल गैस यानी अमेरिका भी नहीं है। ये कोर ओपेक जो पुराने लोग हैं, जो पुराने देश हैं, जो विश्व में कच्चे तेल के पूरे सप्लाई को कंट्रोल करने वाला कार्टेल, वो ये ओपेक है। तो ओपेक ये चाहता है कि कच्चे तेल का पूरा दुनिया में जो भी है वो हम कंट्रोल करें। अब जब तक रशिया का कुछ रोल नहीं था या शेल का रोल नहीं था तब तक यही चला था, इनकी मनमानी चल रही थी। और इसलिए कच्चे तेल, जो भी देश कच्चे तेल निर्यात करते थे उनको बड़ा पैसा मिलता था। सो इसलिए ये जो आप इतनी अमीरी देखते हैं ऑयल प्रोड्यूसिंग नेशंस में, तो उसका कारण यही है कि वो डॉलर्स में उनको, उसको नाम ही दिया गया है पेट्रो डॉलर। पेट्रो डॉलर, पेट्रोल बेचो डॉलर का, और पेट्रोल की डिमांड तो रहेगी रहेगी। इसमें वेनेजुएला का आपको थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए क्योंकि यहाँ पे एक सोशलिस्ट या कम्युनिस्ट, सोशलिस्ट या कम्युनिस्ट रेजिम होने के कारण यहाँ पे वेनेजुएला का जो पूरा इकोनॉमी है वो धीरे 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 धीरे, भले ही वो पेट्रोल बेच रहे थे, वेनेजुएला कोई भी oil producing country for that matter, but specifically Venezuela यहाँ पे देख लेंगे ये समझने के लिए कि क्या गलतियाँ करते हैं देश भी जिनको पैसा आसानी से मिलता है। ये तो क्या है, डिमांड है, पेट्रोल है, बेचो बेचो बेचो। अब जब आपको पेट्रोल बेच के पैसा मिल रहा है तो आपने उससे पैरेलल कुछ तो भी नया खड़ा करना चाहिए, यानी कि जिसको हम स्टॉक मार्केट में या उसमें भी डाइवर्सिफिकेशन बोलेंगे। अब ये है, जैसे आज कई बार लोग आईटीसी के बारे में बात करते हैं कि आईटीसी का स्टॉक ऊपर क्यों नहीं जाता है, उसके पास तो सिगरेट्स भी है, होटल्स भी है, बिस्किट भी बेचता है। तो आईटीसी का पैसा सिर्फ सिगरेट कम बेचने से आता है, पैसा आता है सिगरेट बेच के और पैसा जाता है ये सब जगह, बाकी सब लोग उसको कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे बड़े इसमें रेवेन्यू को। तो भले ही पोर्टफोलियो है पर वो मीनिंगलेस है। तो वैसे ही वेनेजुएला का ये हो गया कि पैसा आते गया और फिर उन्होंने उससे एक पैरेलल इकोनॉमी खड़ी नहीं करी। अब जब तक पेट्रोल का भाव डेढ़ सौ डॉलर चल रहा है तो इनका अच्छा चल रहा था, सडनली पेट्रोल का भाव जब नीचे आ गया फॉर what ever reasons, दो कारणों से ऑयल के भाव नीचे आ गए, एक कंपटीशन और दूसरा डॉलर फ्लो, ये दोनों चीज़ें हम देखेंगे, कंपटीशन और डॉलर फ्लो की दोनों के ऊपर हम बात करेंगे। पर आपको ये समझना आवश्यक है कि कच्चे तेल का जो भाव है ऊपर नीचे जो होता है वो ग्लोबल डायनामिक्स के कारण होता है। कुवैत वॉर जो हुआ था वो कुवैत वॉर ऑयल के ऊपर से हुआ था, इराक ईरान का जो प्रॉब्लम था वो ऑयल के ऊपर से था। तो ये सारी चीज़ें कच्चे तेल को लेकर है। तो कल जब कच्चे तेल ने आपको डरा दिया तो थोड़ी सी बात आ गई कि क्या हुआ। तो स्टार्ट करेंगे हम ओपेक से। तो ये सब ओपेक देश हैं जो बोलते हैं कि हम मिलेंगे एक साथ और उसके बाद हम डिसाइड करेंगे कच्चे तेल का भाव क्या होगा क्या नहीं होगा, सब ठीक है। अब इनका एक पार्ट है, लेकिन धीरे-धीरे कुछ ऐसे भी देश आ गए जैसे कि शेल गैस और रशिया स्पेसिफिकली, और भी हैं पर जैसे कि अमेरिका और रशिया, इनके यहाँ से भी रशिया, अमेरिका में ऑयल मिला इसलिए अमेरिका एक्सपोर्ट करने लगा। रशिया, रशिया के अपने ही प्रॉब्लम्स चल रहे थे, डिसइंटीग्रेशन हुआ, उसके बाद उनको एक इकट्ठा आना पड़ा। वो by the time Russia became again थोड़े से कुछ ग्लोबल इसमें वो और एक्टिवली पार्ट ले सके, तब तक कोई था नहीं, तो तब तक सिर्फ ओपेक ही था। और पिछले 10-15 वर्षों में अमेरिका और रशिया दोनों भी इक्वली आ गए। अभी अमेरिका और रशिया के कुछ बहुत अच्छे संबंध नहीं है एक दूसरे से। तो यहाँ पे अभी ऐसा है कि तीनों चाहते हैं, ओपेक भी चाहेगा, अमेरिका भी चाहेगा और रशिया भी चाहेगा। ये अपने इन्वेस्टर क्लब में कुछ तो भी चल रहा है। और रशिया भी चाहेगा कि कच्चे तेल के भाव ऊपर रहने चाहिए, लेकिन कच्चे तेल के भाव ऊपर क्योंकि उनका बेनिफिट है, लेकिन उनका बोलना है कि सबका ये चाह, सब ये चाहेंगे कच्चे तेल के भाव भले ऊपर हो लेकिन हमारा तेल है जो बाकी के देश में जाना चाहिए। भाव ऊपर है लेकिन अमेरिका बोलेगा अगर रशिया और ओपेक का तेल लोग खरीद रहे तो भाव ऊपर रहेंगे, मुझे क्या फ़ायदा है। तो ये कुछ तो भी एक बड़ा सा अटपटा सा सिचुएशन हो गया है ग्लोबल लेवल पे जिसमें ये एक दूसरे से बात नहीं करते।
आ, एक, सब एक दूसरे के ऊपर आने की कोशिश कर रहे हैं, पर फिर भी दिखाना नहीं चाहते कि हम तुमसे नीचे हैं करके, पर फिर भी चाहते हैं कि, तो सब ये चाहते हैं कि दूसरे दो मान जाए। ओपेक बोलता है हम तो पुराने खिलाड़ी हैं ऑयल वाले, तुम दोनों लाइन में आओ, पर अमेरिका को बोल नहीं सकते क्योंकि पूरा पैसा अमेरिका का है। अमेरिका बोलता है कि ओपेक के साथ चलो कुछ साठगांठ कर भी ले, तो रशिया मानने को तैयार नहीं है। रशिया उधर बोलता है कि हमारा तो ऐसी ही है, वो तो तुम कुछ भी करो, पुतिन साहब है वो। तो ये ऐसा कुछ तो भी अभी चल रहा है। उस पर से चाइना ने ये कोरोना दे दिया। तो जब पूरा अभी ये पिछले डायनामिक्स के साथ अब आप देखो कि जब कोरोना आ गया, अभी जब लॉकडाउन आ गए, तब ये तय हुआ कि सब लोग सप्लाई कट करेंगे। सब लोग सप्लाई कट के, ठीक है यार अभी फैक्ट्रीज बंद हैं, कहीं जा नहीं रहा है तो सप्लाई कट करो। पर फिर भी वो सप्लाई कट करते करते सप्लाई उस लेवल का कट नहीं हुआ, इन्वेंट्रीज बढ़ती गई और इसके कारण ऑयल नेगेटिव में गया, वो सब हमने देखा। अब उसके बाद का, अब कल ये जो प्राइस पे इम्पैक्ट हुआ, अब रशिया क्या बोल रहा है? रशिया बोल रहा है कि लॉकडाउन हट गए, डिमांड राइजिंग, इसलिए we should increase production. Russia बोल रहा है कि लॉकडाउन खत्म हो गए, वैक्सीन आ गई, डिमांड धीरे धीरे बढ़ रही है, तो हमने प्रोडक्शन इंक्रीज करना चाहिए, चाइना में डिमांड बढ़ रही है करके। ओपेक बोलता है कि not yet, यहाँ पे प्रॉब्लम। और ओपेक और ये नॉन ओपेक कंट्रीज मिला के अभी जो उसको रेफर किया जाता है ओपेक प्लस। तो अब ये सब लोग जो एक दूसरे से बात नहीं करते, एक दूसरे के आंख में आंख डाल के बात नहीं कर सकते, ये लोग बैठ गए एक टेबल पे और संधि करने की कोशिश कर रहे हैं। तो एक दिन गया, दूसरा दिन आया, इनके तरफ से कुछ आया नहीं, तो इसके लिए ये अनसर्टनटी किसी को पसंद नहीं आती है और इसके कारण वो ऑयल के प्राइसेस थोड़े से कल परसों जो एक झटका पड़ा। अभी न्यूज़ पढ़ेंगे, एक एक लाइन पढ़ेंगे और उसमें से समझेंगे। Most of the members OPEC plus लिखा है, देखिए ओपेक प्लस का क्या मतलब है, ओपेक और are reportedly favouring delaying increase in, वो कितना क्या ठीक है, due to surging Covid cases. यानी कुछ लोगों का बोलना है ओपेक में से, कुछ लोगों का ओपेक प्लस में से कि डिले करो। डिले क्या करो, इंक्रीज इन कलेक्टिव प्रोडक्शन, यानी कि प्रोडक्शन मत बढ़ाओ। और वो कारण क्या दे रहे हैं, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के केसेस अभी बढ़ रहे हैं, अभी और भी लॉकडाउन्स, अब भी कल यूके ने लॉकडाउन इम्पोज किया, रशिया के, सॉरी यूरोप के कुछ देश अभी लॉकडाउन इम्पोज कर रहे हैं। तो बोल रहे हैं ये सब के चलते हमने प्रोडक्शन बढ़ाना नहीं चाहिए, नहीं तो फिर से प्रोडक्शन बढ़ा देंगे और लॉकडाउन हो गया तो कहीं पे डिमांड नहीं होगी तो फिर से भाव नीचे चले जाएंगे। हमें भाव मेंटेन करने के लिए सप्लाई कम करना पड़ेगा। सप्लाई डिमांड का लॉजिक है, अगर सप्लाई ज़्यादा हो गया, डिमांड नहीं रहा तो भाव टूट जाएंगे और भाव टूटना किसी के लिए अच्छा नहीं है।
हम में से ना, हम भले एक दूसरे के साथ हमें जमती नहीं है, पर भाव अच्छा रखने के लिए तो भी हमको ये सुनना चाहिए। फिर वो आगे बोल रहे हैं कि चाइना वो, आ, नहीं, China is demand combination. हाँ, अभी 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 ध्यान दीजिए, कच्चा तेल क्यों बढ़ा, ये जो यहाँ पे हमने डॉलर फ्लो के बारे में, एक तो कंपटीशन है कि तीन लोग आ गए हैं, सब लोग सप्लाई दिए जा रहे दिए जा रहे, इसलिए भाव टूट गया, वो एक बात है। सप्लाई अभी अभी ये जो कच्चे तेल का भाव क्यों बढ़ा, ये हम पिछले भी वीडियोस में कर रहे हैं। Combination of weaker dollar, heaps of stimulus. Dollar कच्चा है, अपने हम हमारे ये वाले जो Bears & Bulls की सीरीज़ है, आप सीरीज़ देखिए या वो दस वीडियोस देखिए 2020 के, हमने विस्तार में डिस्कस किया है कि क्यों जब डॉलर इंडेक्स नीचे जा रहा है, जैसे ये वाला जो चार्ट है ये डॉलर इंडेक्स और Crude ऑयल का कंपैरिजन है, तो इसमें ये जो पिंक वाली लाइन है ये डॉलर इंडेक्स है और ये जो कैंडल्स हैं ये Crude ऑयल है। तो आप देख सकते हो कि डॉलर इंडेक्स ये जैसे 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 लेफ्ट साइड को डॉलर इंडेक्स है, तो जैसे जैसे डॉलर इंडेक्स ये 100 के लेवल से नीचे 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 आके आज अभी ये रिकॉर्ड 89 के लेवल पे है, यानी कि इतना नीचे डॉलर इंडेक्स आ गया। डॉलर इंडेक्स नीचे आने का क्या मतलब है कि डॉलर वीक हो रहा है। डॉलर वीक हो रहा है इसका क्या मतलब है, डॉलर का सप्लाई बढ़ रहा है। डॉलर का सप्लाई बढ़ रहा है इसका मतलब क्या है, डॉलर पूरे विश्व में फैल रहा है। डॉलर पूरे विश्व में फैल रहा है का क्या मतलब है कि डॉलर अलग अलग एसेट्स में जा रहा है। अलग अलग एसेट्स में जा रहा है का क्या मतलब है, बिटकॉइन बोलो, टेस्ला बोलो, Crude ऑयल भी। तो जैसे बाकी सब एसेट्स में जा रहा है डॉलर, वैसे ही डॉलर कच्चे तेल में जा रहा है और उसके कारण ये कच्चे तेल का भाव ऊपर जा रहा है। तो ये जो एक लाइन है, weaker dollar and heaps of stimulus, हर कोई कंट्री स्टिम्युलस ही दे रही है। America stimulus nine billion dollars का दे दिया, आ, सबको कुछ दो हज़ार डॉलर के चेक्स दिए या ऐसा कुछ तो भी। राइजिंग इन्फ्लेशन, कच्चा तेल बढ़ेगा तो महंगाई बढ़ेगी, डॉलर सस्ता होगा, सबके हाथ में पैसे चले जाएंगे तो महंगाई बढ़ेगी। Hopes for vaccine led recovery in the global growth, इसके साथ साथ वैक्सीन आ गई, वैक्सीन आ गई तो लॉकडाउन बंद हो जाएंगे, लोगों को वैक्सीन लग जाएगी, फिर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, फिर वापस इकोनॉमिक रिकवरी हो जाएगी। इकोनॉमिक रिकवरी हुई तो कच्चे तेल की मांग बढ़ेगी, कच्चे तेल की मांग बढ़ी तो कच्चे तेल की मांग बढ़ी तो भाव ऊपर जाएगा। तो ये जो कई सारे कारण हैं, उसके कारण पिछले कई महीनों से मार्च में जो या मई में जो निगेटिव भाव दिखाया था, वहाँ से और ऊपर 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 जो कच्चा तेल जा रहा है, तो उनका बोलना है कि ये कई सारे कारण हैं जिसके कारण and crude oil trades at fresh ten month high with vaccine roll outs. अभी देखो यहाँ पे सेट ऑफ वर्ड आ गया, वैक्सीन रोल आउट्स के कारण एक पॉजिटिविटी है, offsetting virus related lockdown that could worsen in coming. अभी वैक्सीन भले ही आ गया, अभी प्रॉब्लम कहाँ पे आ रही है, वैक्सीन भले ही आ गया, लेकिन पूरे विश्व को क्या वैक्सीन आप एक रात में दे दोगे? वैक्सीन भले उसमें भी अभी कुछ और आएंगे लोग प्रश्न पूछेंगे कि ये सही में है नहीं है, देना चाहिए नहीं देना चाहिए, सबके लिए सेफ है, बहुत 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 प्रॉब्लम्स है अभी उसमें। तो पहले लोगों का एक्सेप्टेंस और दूसरी बात वो लोगों तक पहुंचाना, इसको बहुत समय लगने वाला है। और उसके बीच में, उसके बीच में दूसरी जगह ये हो रहा है कि यूरोप में, जर्मनी में केसेस बढ़ रहे हैं, आपके यूके में लॉकडाउन लगा दिए, तो ये वो नया स्ट्रेन आ गया फिर से एक म्यूटेंट। तो ये सारे चीज़ों के चक्कर में उनका बोलना है कि और ये और बढ़ सकता है अगले कुछ दिनों में, यानी कि प्रॉब्लम सॉल्व हुआ नहीं है। और इसलिए कुछ लोगों का मानना है कि कच्चे तेल का प्रोडक्शन जो है वो अभी बढ़ाना नहीं चाहिए। तो दोनों चीज़ें हैं। So we believe that there are real concerns over the latest waves and the best route is to keep the output cuts unchanged. देखो कुछ लोग जो हमने पहले बोला था, रशिया बोल रहा है कि बढ़ाओ, लेकिन कुछ लोग बोल रहे हैं कि नहीं नहीं अभी बढ़ाओ मत प्रोडक्शन। तो ये लोग एक दूसरे के साथ आ, आ नहीं पा रहे एक कॉमन पे, और उसके कारण मार्केट को वो अनसर्टेनिटी पसंद नहीं है कि क्या करना है करो, लॉकडाउन तो लॉकडाउन, लेकिन बताओ तो सही। अभी देखो और एक आर्टिकल है यहाँ पे, क्या बोल रहा है, OPEC has signaled that it is concerned about oil demand despite uh, its production control because COVID-19 cases continue to rise. अभी तक कोविड का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है, ऐसा ओपेक का बोलना है, ओपेक का, OPEC प्लस नहीं। और इसलिए ओपेक बोल रहा है कि uh, और global total is still on the rise, और इसलिए ओपेक बोल रहा है कि अभी तक डिमांड वापस नहीं आई है, क्योंकि अगर सब लोग बीमार पड़ते रहेंगे तो कहाँ इकोनॉमी बढ़ने वाली है, और फिर क्यों तेल का डिमांड बढ़ेगा, इसलिए तेल का प्रोडक्शन कंट्रोल करो, ऐसा ओपेक का बोलना है। It seems vaccine optimization has begun to wear off. सब लोग बड़े खुश थे, वैक्सीन आ गई, वैक्सीन आ गई, लेकिन अभी प्रॉब्लम आ रहा है कि मास वैक्सीन, मास वैक्सीनेशन को टाइम लगेगा, demand will be subdued and therefore अभी टाइम है, इतना आसान नहीं है। तो इसलिए outlook is very mix, there are many downside risk, अभी तक कुछ सॉल्व नहीं हुआ है। तो आपका कच्चा तेल ऊपर चले गया है, लेकिन ओपेक और OPEC प्लस में थोड़ी सी नहीं जम रही है। रशिया ने बोला कि सॉरी रशिया ने बोला कि थोड़े से बढ़ा दो, तो वो जनवरी ने ओपेक ने बढ़ा दिया, पर there was unwillingness. तो कहीं कहीं पे कुछ कुछ लोग, रशिया कुछ बोल रहा है, कहीं कुछ सुन रहे हैं, तो वो सारे इसमें वो बात बराबर नहीं हो रही है, और इसलिए कच्चे तेल के भाव नीचे गया, कच्चे तेल कल नीचे गया। और फिर फाइनल एक यहाँ पे देख लेंगे, oil drop the most into, ये कल की न्यूज़ है क्योंकि ये ओपेक और OPEC प्लस वाले एक साथ आए नहीं हैं अब तक, और उसके कारण discord between Russia and Saudi Arabia, discord यानी नहीं जम रही है जो बात, सऊदी अरेबिया एक बोल रहा है, रशिया एक बोल रहा है, और विदाउट क्लियर कंसेंसस, और कंसेंसस नहीं निकलेगा तो फिर प्रॉब्लम होगा। और वो यहाँ पे प्रॉब्लम्स क्या है, लॉकडाउन है, England has ordered third lockdown, Germany is poised for prolong strictures, Japan is considering state of emergency in Tokyo. Japan, Germany, UK, ये सारे देश अगर लॉकडाउन की बात कर रहे हैं तो कहाँ से ऑयल की डिमांड बढ़ने वाली है? ये सब बड़े-बड़े देश हैं, इकोनॉमीज़ है, तो इसलिए ये सारे चक्कर में अभी ऑयल फंस गया है। ये है ऑयल की कहानी। तो हमने अभी ये सारे टॉपिक्स देख लिए, इनको करो, हमको क्या इससे, what about India और हिंदुस्तान को क्या लेना देना। जब कच्चे तेल का भाव ऊपर जाता है तो महँगाई बढ़ती है, वो हिंदुस्तान के लिए ख़राब है। अभी, अभी जो हो रहा है कि जब ये अनसर्टनटी के कारण अभी भी, अच्छा जब ऑयल नीचे गया था, इंडिया ने एक बहुत स्मार्ट काम ये किया था कि जब कच्चे तेल का भाव नीचे था उन्नीस डॉलर या कुछ तो भी, तब इंडिया ने अपने रिजर्व्स ऑयल जो रखते हैं वो सस्ते भाव में बहुत सारा खरीद लिया था दो हज़ार बीस में, मई जून में कभी तो भी। तो वो एक बहुत अच्छा काम किया इंडिया ने कि अपने रिजर्व्स अच्छे खासे भरे हुए हैं। और, और अच्छी बात एक ये है कि हिंदुस्तान अपने ऑयल की reserve capacity, reserve capacity increase करने की कोशिश कर रहा है। तो ये कुछ काम हम अच्छा कर रहे हैं कि जब सस्ता भाव था तब कैपेसिटी जितनी हो सकी उतनी भर ली, फिर और कैपेसिटी बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, फिर वो भी ले लेंगे जै-, जैसा जब जमेगा, भाव सस्ता रहता है। तो ये सब इंडिया का इम्पैक्ट है। जब तक, जब तक ये डॉलर फ्लो चलता रहेगा, जब तक इजी मनी रहेगा, तब तक इंडिया will attract, क्योंकि इंडिया की इकोनॉमी और फंडामेंटल्स और वो सब बाकी देशों के तुलना में एफ I S को पसंद है, फिरंगी भर भर के पैसा डाल रहे हैं। आज भी यदि आप देखेंगे, आज भी यदि आप देखेंगे तो आप रूपी डॉलर देखेंगे तो रूपी डॉलर का चार्ट ये कल भी हमने देखा था और अभी भी ठीक है, बहुत ज़्यादा कुछ आज डिप्रिशिएट नहीं हुआ, रूपी थोड़ा सा ऊपर, वो तो चलते रहेगा, रोज़ रोज़ नहीं होने वाला है। पर वी आर एट तो मल्टी मंथ हाई, रूपी ये लगभग एक साल के उच्चतम स्तर पे है। तो ऐसा जब है तो कच्चे तेल का भाव इसलिए ऊपर जा रहा है, ध्यान दीजिए, कच्चे तेल का भाव इसलिए ऊपर जा रहा है क्योंकि डॉलर सब जगह पे जा रहा है और वही डॉलर इंडिया में भी आ रहा है। और इसलिए यहाँ पे दो तीन चीज़ें हो सकती है। इन्फ्लेशन के डर के कारण, क्योंकि कच्चा तेल अगर बढ़ेगा तो इन्फ्लेशन बढ़ेगा, तो RBI may not increase rates but may allow rupee to slightly appreciate. RBI शायद रेट नहीं बढ़ाएगा। क्यों? क्योंकि रेट अगर बढ़ा दिए तो इकोनॉमिक रिकवरी जो अभी तक पूरी तरह से पकड़ा भी नहीं है, उसने जड़ भी नहीं पकड़े हैं, वो कहीं तो भी हिल जाएगी। तो ब्याज दरें तो कम ही रहने चाहिए। अगर ब्याज दर कम रहने हैं और कच्चे तेल के कारण महंगाई बढ़ रही है तो फिर क्या पर्याय है? तो रुपी को अप्रिशिएट होने दो, क्योंकि रुपी अप्रिशिएट होगा तो महंगाई को कंट्रोल में लाया जा सकता है। यूएस is saying कि India is manipulating its currency to favour exports. ये भी एक आया था बीच में कि अमेरिका बोल रहा है कि आपके देश में इतनी बड़ी मात्रा में डॉलर्स आ रहे हैं, डॉलर आने के कारण आपके रुपए की डिमांड बढ़ रही है और रुपये आपका फॉरेक्स रिजर्व बढ़ते जा रहा है, दिख रहा है सबको। आपका जब डिमांड बढ़ रही है तो आपने वहाँ पे you should allow the rupee to appreciate. पर आरबीआई कहीं तो भी वो रुपी लिक्विडिटी रहने दे रहा है और फॉरेक्स रिजर्व बढ़ा रहा है, क्योंकि जब तक फॉरेक्स रिजर्व्स बढ़ते रहेंगे, क्योंकि रुपी डेप्रिशिएटेड रहना या दबा हुआ रहना, बहुत लोगों को लगता है अपना रुपी अप्रिशिएट होना चाहिए, एक हद तक ठीक है, पर एक्सपोर्टर्स के लिए डेप्रिशिएटेड रुपी बेनिफिट करता है। तो वो हिसाब से वो दोनों चीज़ों का समन्वय देख के आरबीआई कुछ तो भी करते रहता है। तो ये पूरी कहानी है कि जब तक ये फ्लो रहेगा डॉलर का, तब तक हमारे यहाँ पे इन्फ्लेशन बढ़ेगा, तो इन्फ्लेशन को काउंटर करने के लिए कुछ दिनों तक आरबीआई पहले रुपी अप्रिशिएट होने देगा, बाद में रेट्स तो बढ़ाने ही पड़ेंगे। वो जब होगा तब होगा, तब तक आपका Sensex और निफ्टी ये ऑल टाइम हाई पर है। पीई, निफ्टी का पीई ये लगभग आप पकड़ लो, कल ही हमने देखा था, अभी भी आप देख लो अड़तीस के आसपास है। ये बहुत महंगा है, ये बहुत महंगा है। और इसलिए ये पूरे वीडियो में से आप बे ऑयल ऊपर जाएगा कि ऑयल नीचे जाएगा, तो आप बेरिश के व्यू, आप बुलिश भी व्यूज़ रख सकते हैं और आप बेरिश भी व्यूज़ रख सकते हैं। Same with the market. So आपको एक ही काम करना है, अगर आपने अब तक नहीं किया है तो अपने पोर्टफोलियो में से कचरा साफ करो, अपने पोर्टफोलियो में से कचरा साफ करो। और दूसरी बात, हेज, पोर्टफोलियो हेज करो, इन्वेस्टेड रहो, नहीं तो क्या मार्केट बहुत ऊपर गया बेच दो, मार्केट बहुत ऊपर गया बेच दो, अरे बहुत ऊपर गया नहीं और ऊपर जा सकता है ना। ये जब पागलपन ही चल रहा है तो कोई कितना भी पागलपन हो सकता है, उसमें क्या है। तो आप वो अपसाइड में आप उसको पूरी कोशिश हम यही करते हैं कि अपना पोर्टफोलियो बढ़ना चाहिए।
और जब बढ़ रहा है तो हम डर जाते हैं, अरे नहीं मार्केट बहुत ऊपर गया, तो डर क्यों रहे हो भैया, मार्केट ऊपर जा रहा है तो खुश रहो। तो ये वाली बात हमें समझनी है कि अंदर बने रहना है और उसको सिर्फ हेज करते रहना है। वो कैसा हेज करना, क्या करना, ये हम अपने डिटेल में सी एम एम में बात करते हैं, कैपिटल मार्केट मॉड्यूल ऑनलाइन, ये नंबर है, आप Shailesh सर से बात कर सकते हैं। और हेजिंग कैसे करते हैं वो सारी बातें डिटेल में, यानी आज भी मार्केट चौदह हज़ार एक सौ पे निफ्टी था तो कौन सा पुट खरीदना है, कैसे हेज करना है, वो सारे डिटेल में स्पेसिफिक हुई। लेकिन यहाँ पे डेरिवेटिव्स की बात नहीं कर सकते क्योंकि डेरिवेटिव्स रिस्की होता है, सबके लिए नहीं भी होता है डेरिवेटिव्स, पर कम से कम आपको समझना ही चाहिए। नहीं अगर ये सब नहीं समझता है, डेली एस I P करो, डेली एस टी पी करो, मस्त रहो, खुश रहो। दुनिया भर से लोग हिंदुस्तान में आ रहे हैं, पैसा बना रहे हैं, आप क्यों नहीं कर रहे? अपना ही बजा रहे हैं, हम ही मेहनत कर रहे हैं। तो इसलिए इन्वेस्ट नीचे आएगा ना, आपकी डेली एस I P चलती रही तो नीचे आएगा तो आपको तो और बेनिफिट होगा। तो आपको ये एक महीना दो साल के लिए सोचना ही नहीं है, आप दस साल के लिए सोचिए। हिंदुस्तान फाइव ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनेगा, उसमें कोई दो राय दो राय नहीं है। आपकी मेरी राय इसमें बदल सकती है कि ये पाँच साल में होगा, कि ये आठ साल में होगा, कि ये दस साल में होगा, कि ये दो साल में, हम उसके ऊपर चर्चा कर सकते हैं, पर ये होगा इसमें कोई डाउट नहीं है। और अगर होने वाला है तो फिर बने रहिए ना। आज हम अगर ढाई ट्रिलियन डॉलर की एक, कोविड के पहले हम ढाई या तीन ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी थे। अच्छा, एक और बात ये भी समझनी है कि एक और बात कि Q to G D P का डेटा, Q to G D P की ग्रोथ ये थर्टी परसेंट के आसपास आने वाली है प्लस। अभी से ध्यान दो इस बात को, तो बाद में, बाद में तो सब लोग बोलेंगे अरे इंडिया, फिर क्या है जो कुछ लोग उसके वो नंबर के फेवर में रहते हैं वो बोलेंगे वाह देखो इंडिया ने कितना अच्छा किया, और कुछ लोग वो नंबर के अगेंस्ट रहेंगे बोलेंगे वाह ये क्या है देखो इसने एक और झूठ बोला, ये, ये डेटा सही नहीं है करके। दोनों पे ध्यान मत दो, स्टैटिस्टिक्स है। अगर दस पे एक बढ़ता है तो आप बोलोगे टेन परसेंट का राइज हुआ है, लेकिन अगर पाँच पे वही एक बढ़ता है तो आप बोलोगे ट्वेंटी परसेंट का राइज हुआ है। तो बढ़ा वही एक है, बढ़ा वही उतने से ही है, लेकिन पिछले साल क्यू टू में आपका माइनस ट्वेंटी फोर परसेंट का जीडीपी ग्रोथ हुआ था, इतना बड़ा बवाल मच गया था। तो बेस कम हो गया था ना, दस का पाँच हो गया था, तो दस पे पिछले इस साल दस पे एक बढ़ा रहेगा, अभी पाँच पे एक बढ़ेगा, तो सडनली ये बेस इफेक्ट आ जाएगा, बिल्कुल ध्यान नहीं देना है। इसलिए एक फाइनेंस के एक अच्छे इन्वेस्टर को, एक अच्छे फाइनेंस के स्टूडेंट को ये जो आजू बाजू का नॉइज़ होता है ना, इस पर ध्यान नहीं देना है। नंबर्स बताओ, कहानी क्या है वो नंबर्स में बताओ, बाकी सब पतंग उड़ाने वाली। नहीं तो फिर तो क्या है यार, लॉस मेकिंग कंपनी का भी आईपीओ डबल पे लिस्ट होता है और अपर सर्किट लगता है। इसका मतलब क्या, कंपनी अच्छी हो गई क्या? ऐसे नहीं होता है। आप सही सवाल पूछो और फिर आप आपका निर्णय लो। ये होता है पढ़ाई और इस तरह से होती है अच्छी इन्वेस्टमेंट। तो आ, ये था अपना आज का Bears and Bulls. B S C I P F की श्रृंखला पड़ी है, वो रिकैपिटलाइजेशन बॉन्ड्स पे वीडियोस बना रहे हैं। पंजाब एंड सिंध का अच्छी केस है, वो भी आप पढ़िए, सुनिए, छोटे छोटे वीडियोस हैं। और दस वीडियोस की जो श्रृंखला है twenty twenty year that was year of a crisis, lessons of a life time, Hindi में, इंग्लिश में, मराठी में, वो तीनों। तो ये देख रहे हैं आप, ये वीडियोस देख रहे हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर अब तक सी एम एम रजिस्टर नहीं किया है तो रजिस्टर कर लीजिए। Shailesh सर का नंबर ये है, Shailesh सर का नंबर, आप Shailesh सर को कभी भी फ़ोन कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। एंड विद that आज का ये सेशन बंद करते हैं। थोड़ा लंबा वीडियो हो गया लेकिन, और ये पूरा अभी तक Crude ऑयल को टच ही नहीं किया। और अगर Crude ऑयल के नीचे हम तो ब्रेटन वुड्स तक जा सकते हैं या निक्सन चौक तक जा सकते हैं, पर देखेंगे वो कभी और कवर करेंगे। तो आप वीडियोस देख रहे हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, thank you very much, thank you very much.